देखे हैं हम आर्मी एसिस्टेंट नर्सिंग एसिस्टेंट और सर आर्मी टेकनिकल के लिए बहतरीं तरीके से फिरीं में सलेबस आपको कमेश्टिक करा रहे हैं तो नए है तो चैनल को सास्क्राइब कर लीजिएगा आज का हमारा जो से Ultra है वो पेरियोडिक टेबल के उपर ह मेरे भाई पेरियोडिक टेबल से बहतरीन कुस्टन और आप इसके पहले के वीडियो आप मेरे भाई प्लेज जाके चैनल में देख लीजिए हना चैनल पे लिंक डिस्किप्शन में है तो वहाँ से जाके आप सभी वीडियो देख लीजिए दो चैप्टर हम करवाती हैं और एक महिने के अंदर गरंटी लेता हूँ और एक महिना अपने क्लास ले लिया तो मेरे भाई दस नंबर के आपके कुस्टन आने वाले हैं टेक्निकल आर्वी में तो मैं गरंटी लेता हूँ मेरे भाई आठ नंबर आपके कहीं जाने वाले नहीं हैं टेंसर मुक्त रहना ले मेरे भाई हम क्या किये थे कि हमारे पास में खूब सारे इलिमेंट हो गए मतलब खोज जो साइंटिस्ट लोग थे हना तो उन्होंने खोज करते रहा करता रहा खूब सारे इलिमेंट हो गए अब बात ये आई कि मेरे भाई ऐसा कैसा किया जाए कि elements को अच्छे से arrange करके रख दिया जाए हाना रख दिया जाए कि एक दूसरे से वो लड़े भीड़े भी ना हाना अलग से रखे रहें तो ऐसा कुछ करना था हमें तो scientists ने क्या किया periodic table एक बनाया और उसमें रखना इस्टार्ट किया तो ठीक है अब इसमें देखने अब होता क्या है सबस्थ पहला question हम रखेंगे कैसे कैसे रखेंगे चीजों को हम उस चीज को समझेंगे मेरे भाई लेकिन पहले देख लो कि जो periodic table के फादर है ना मेरे भाई जो periodic table के मेरे भाई जो फादर है ना उन्हें जानतों क्या बोलते है periodic table के जो फादर है मेरे भाई उन्हें मेंडलीव बोला जाता है याद कर लो मेंडलीव बोला जाता है दूसरा question देखो जब हमने element रखना start किया तक तो रखना start किया किसी periodic table में तो हमारे पास में दो चीजें समझ में आई समझ में ये आई कि जो मेंडलीव थे ना उन्होंने बोला कि कि जो हम element रखेंगे वो according to मतलब atomic mass के अधार पर रखेंगे मतलब परमारू भार के अधार पर रखेंगे कौन बताया मेंडलीव ने बताया आपको याद रखना पड़ेगा किसने ये बताया था कि जो हम elements रखेंगे periodic table में atomic mass के अधार पर परमारू भार के अधार पर रखेंगे ठीक है अब इसके बाद में ये हुआ कि भाईया मेंडलीव ने ये बता दिया ठीक है भाई अब मेंडलीव ने ये बताया तो जब उन्होंने रखना इस्टार्ट किया याद रखना मेरे भाई कहानी की तरह आपको याद करना पड़ेगा जो जो चीजे बता रहा हूँ आप याद करते जाओ बहतरी एक एक कुश्चन आपके सामसे पहाँ जाएगा तो ध्यांच देखना जब इन्होंने रखना इस्टार्ट किया अब उन्होंने क्या किया कि जो पेरियोडिक टेवल थी ना उन्हें सर एटामिक मास के अधार पर रखना इस्टार्ट कर दिया एटामिक मास के अधार पर लिखना इस्टार्ट कर दिया स्वारी थोड़ा सा भाई है जब उन्होंने अटामिक मास के अटामिक नंबर के परमाडू करमांग के अधार पर उन्होंने रखा तो उन्होंने देखो देखें क्या तो सब पहले आप से कोई पूछेगा कि जब पेरियोडिक टेबल बन रही थी तो अटामिक मास अटामिक नंबर क्रमांग के अधार पर किसने अवर्त सांडिक बनाई तो याद रखना मोसले ने बनाई थी क्लियर हुआ अब देखो अब देखो अब देखो हम periodic table को आपको समझाने की कोशिज कर रहे हैं इसके बाद में हम आएंगे आपके सामने परियोडिक टेबल आपके सामने आ चुकी है अब इसमें देखेंगे क्या कैसे कैसे होता है तो ध्यान से देखेगा मेरे भाई ये आपके सामने परियोडिक टेबल है ध्यान से देखेगा परियोडिक टेबल है मेरे भाई ध्याज से रखना यह जो सुरू के दोटों है यह दोटों ब्लोक हैं इन्हें मेरे भाई yes ब्लोक बोला जाता है याद रखना yes ब्लोक बोला जाता है इसके बाद में मेरे भाई ये जो इतने सारे हैं यहाँ पे इतने सारे हैं मलब तीन नमबर से बारा नमबर तक मेरे भाई ये डी ब्लॉक होते हैं याद रखना ये डी ब्लॉक होते हैं मेरे भाई डी ब्लॉक होते हैं इसके बाद में सर ये वाला जो उचाई वाला पार्ट ह गए तो अब समाझेगा मेरे भाई अब थ्यान से सुनना कि ध्यान से देखना अगर बोलेगा कुश्चन में कि पेरियोडिक टेवल में अवर्त सानिक में मेरे भाई पीरियड कितने होते हैं तो याद रखना पीरियड ये वाले कहलाते हैं एक मैं आपको ले लेता हूं मेरे एक दो तीन चार पांच छाए साथ तो इनको पीरियड बोला जाता है तो मेरे भाई अगर आप से पूछेगा नोट कर लो कि आवर्ट सानरिक में पीरियड कितने होते हैं तो याद रखना पीरियड जो है साथ होते हैं आवर्ट साथ होते हैं अब अगर वर्ग पूछेगा ग ग्रूप पूछेगा, ग्रूप कितने होते हैं, तो ग्रूप क्या बताएंगे मेरे भाई, आप ग्रूप में क्या बताएंगे, बताएए ग्रूप में कितना बताएंगे, तो याद रखना, ग्रूप ये वाले को कहते हैं, ये वाले को ग्रूप कहते हैं, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छहे, साब, आट, नाओ, दस, गेडा, बारा, तेरा, पारा, सोला, सत्रा, ठारा, तो ग्रूप अगर पूचेगा, वर्ग अगर आपसे पूचेगा, वर्ग पूचेगा, तो मेरे भाई आपको याद रख है इस प्रकार जो पार्ट है तो मेरे भाई ये आवर्थ कहलाता है और सर ये जो इस तरह वाला पार्ट है तो मेरे भाई ये पीरियट कहलाता है मतलब ये वाला पार्ट इस प्रकार वाला आवर्थ कहलाएगा और इस तरह वाला जो पार्ट है वो पीरिय गुरूप कहलाएग वर्ग कहलाएगा, अगर क्लियर हो रहे हैं चीजे तो क्लियर रखिएगा अब ध्यान से देखिएगा, मैं आपको बार की बार बता रहा हूँ कि आपको इस प्रकार आपको 20 तक याद रखना पड़ेगा यहां तक आपको याद रखना पड़ेगा 20 नमबर तक आपको याद रखना पड़ेगा कि हाइड्रोजन एक नमबर पर बैठा है हीलियम दो नमबर पर बैठा है लीथियम तीन नमबर बैठा है बोर्बरेलियम चार नमबर बैठा है बुरान पाच पे कारवन 6 पे नाइट्रोजन 7 पे अक्सीजन 8 पे फ्लोरीन 9 पे नियों 10 पे बैठा हुआ है 11 पे सोडियम बैठा है 12 पे मैंडीजयम बैठा है इस प्रकार आपको 20 नमबर ता कैजिटीज याद करना पड़ता है तो अब पेरियोडिक टेवल के सवाल नहीं कर पाएंगे इस चीज़ को याद रखना तो अगर आपको वर्ग और अगर आवर्थ आपको क्लियर हो गया है तो मेरे भाई पेरियोडिक टेवल लाने का मेरा मतलग एकदम कंप्लीट हो गया है अब देखना most most repeated जो question है periodic table से related मैं आपको कराने की कोशिज कर रहा हूँ अब हमने periodic table को समझ लिया है अब देखेगा आपको बताया हूँ सर वो जो खड़ा खड़ा वाला पार्ट होता है उसे group बोलते हैं work बोलते हैं समोय बोलते हैं और सर यह जो लेटा वाला पार्ट होता है यह जो लेटा वाला पार्ट होता है यह मेरे भाई क्या कहलाता है period हावर्त कहलाता है मैं आपको clear कर चुका हूँ और याद रखेगा ठीक है अब इसके बंद में यहाँ पर देखे आपको yes pdf सब कुछ बता दिया कहां से कहां के element spdf होते हैं ठीक है तो आप periodic table में गिन लीजिएगा अगर yes block में अगर हम group की बात करेंगे s block में कितने group बनेंगे इस question इस slide से आपके question fix है मेरे भाई प्लेज धियांचे सुनना अगर yes block में वर्ग की बात करेंगे वर्ग या group की बात करेंगे तो दोट होते हैं और सर यह high reactive होते हैं सर यह high reactive का क्या मतलब होता है मेरे भाई high reactive का मतलब होता है कि यह किसी से इतना चल्दी reaction कर लेते हैं कि जिसकी सीमा नहीं है मतलब high reactive metal कहलाते हैं जो s block बाले होते हैं मेरे भाई अब मैं बताओं आपसे s block में एक आता है sodium अगर मेरे भाई sodium इतना reactive होता है मानलो अगर पानी में गलती से थोड़ा सा भी पानी उसमें छुगा है तुरन ताग लगा देगा तो याद रखना s block high reactive metal होते हैं अगर पी बलाग की बात करते हैं उसमें मेरे भाई group या वर्ग की बात करेंगे तो मेरे भाई 6 वर्ग होते हैं और इसमें सर धातू अधातू मेटलोइ्ट सब कुछ होता है इस चीज को याद रखना इसके बार में D-Block की बात करते हैं D-Block भी मैं आपको समझाया था ग्रूप में sir साथ होते हैं वर्ग साथ होते हैं और sir अगर इन्हें transition element संग क्रमात तत्त भी बोलते हैं क्यों बोलते हैं कैसे बोलते हैं D-Block वाले element में हम जरूर देखेंगे मेरे भाई अभी बस याद कर लो इसको इस प्रकार बोलते हैं अगर sir अप ब्लॉक की बात करते हैं तो अप ब्लॉक में जो वर्ग हैं गुरूप हैं वो 14 या 15 होते हैं आपको option में 14 भी दिख सकता है 15 भी दिख सकता है कोई दिक्कत नहीं है और sir इन्हें जो है iran transition element बोलते हैं या कि अंतर संक्रमक तत्वी बोलते हैं अब clear हो गया तो आप देखें periodic table से related हम आपको सवाल कराने वाले हैं एक एक line जितने ये question दिख रहे हैं आपके सामने एक दो तीन चार पांच नीचे भी आने वाले हैं तो मेरे भाई सभी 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 most important question है बहतरीन तरीके की important question है अब periodic table से related मेरे हिसाब से जैसे ही आप exam में बैटोगे periodic table को question आएगा तो आप देखते ही question को फोड़ दोगे कहीं ऐसा नहों कि इसी slide से question बन जाए इसी slide से question उठके आ जाए आपके exam में और आप उसको फोड़ दे तो ध्यान से देखना ध्यान से समझना तो पहला question बनेगा block in periodic table आवर्ट सरानी में कितने block होते हैं तो मैं आपको बता था चार block होते हैं चार block होते हैं कौन को से spdf clear हुआ clear हुआ पहला question दूसरा question देख लो जो period होते हैं समू है और अवर्ट जो होता है हना तो modern periodic table की बात कर रहा है modern periodic table सर जो आधुनिक अवर्ट सानिक है उसमें मेरे भाई कितने group होते हैं तो हमने अभी अभी देख के आया हैं डाइग्राम में 18 group होते हैं समू है 18 होते हैं और सर अगर period की बात करते हैं तो साथ होते हैं के लिए रुआ तो आंगे बढ़ते हैं इसके बाद में मेरे भाई अगर आपसे कोई पूछा कि hydrogen का खोच किसे ने किया था मतलब hydrogen के father कौन है कुछ भी पूछ लेगा अगर hydrogen के खोच के नाम पूछ लेगा या सर hydrogen के भादर का उन है तो मेरे भाई आपको chemendis बताना पड़ेगा chemendis बताना पड़ेगा अगर आपको अगर आपको एतराज ना हो तो एक physics का सवाल बता दूँ मेरे भाई यहीं से chemendis सब्द से बता दूँ कि मेरे भाई अगर आप से कोई पूछेगा कि जो वो capital G आता है ना मेरे भाई यह जो capital G आता है ना आप पढ़े होंगे gravitational वाले पार में capital G gravitational constant इसकी खोज किसे ने की थी तो chemendis ने ही की थी तो याद रखना physics का भी आपका question clear हो गया और hydrogen की खोज भी chemendis की थी और sir gravitational constant की भी chemendis ने किया था इसके बाद में मेरे भाई discovery of nitrogen और oxygen देख लेना हाना nitrogen oxygen की discovery किसे ने किया था तो मेरे भाई आपके सामने नाम लिखा हुआ है तो आप देख सकते हैं ठीक है कोई दिक्कत नहीं है हाना इसके बाद में अगर ध्यान से देखते हैं तर discovery of the radium एक कोई periodic table में element होता है radium इसको जो खोज थी मेरे भाई क्यूरी किये थे और sir ये radio activity होता है sir ये radio activity क्या होते है sir वही radio activity ऐसे elements होते हैं जो बहुत जल्दी reaction कर लेते हैं उन्हीं को radio activity बोलते हैं इसके अन्वे याद रखना एक चीज याद रखना discovery of noble gas अचा periodic table में आपको बताना है noble gas कहाँ पे होती है noble gas कहाँ पे होती है तो याद रखना मेरे भाई जब periodic table में आपको पढ़ा रहा था तो जो अठार्मा नंबर का ग्रूप था अठार्मा नंबर के ग्रूप था उसी को noble gas बोलते हैं हाना अक्रिय गैस बोलते हैं जो किसी से reaction नहीं करती है एक ऐसी gas कुश्चन बनेगा ऐसी gas बताओ जो किसी से reaction नहीं करती है तो आप क्या बताओगे क्या बताओगे बीना देखे noble gas लगा देना अगर दोनों दिखा अगर रेले में दीगा रेमसे भी दीखा तो याद रखना रेमसे को आपको क्लिक करना है रेले को फिर नहीं माना जाता अगर आपशन में दोनों है याद रखना इस चीज़ को अब इसके बद में noble gas की बात करते हैं तो मैं भी अभी बता किया हूँ अठार्मा नमबर का जो group होता है उसी को noble gas बोलते है noble gas में कौन कौन सी gas होती है तो याद रखना sir helium होती है, neon होती है, organ होती है, krypton होती है, junon होती है याद रख लोगे, group number 8 जाके देख लेना, वहीं पे आपका सब कुछ लिखा हुआ है इसके periodic table में और कुछ चीज़े देख लेते हैं, sir सबसे हलका element किसका होता है hydrogen को बोला जाता है, सबसे electro conductivity element है, मतलब sir सबसे ज़्यादा किसमे current flow हो जाता है, मेरे भाई आपको पता है, silver में हो जाता है, silver आपका अंसरा जाएगा मेरे भाई, एक चीज़ याद रखना, एक चीज़ याद रखना, की, की, जितने भी periodic table से question बनेंगे तो एक liner question बनेंगे, इसी प्रकार की question बनेंगे, अच्छा आप ये बताओ, अगर मैं आपसे direct पूछता कि सबसे हलका element कौन सा होता है, periodic table में, क्या आप बता सकते थे, नहीं बता सकते थे, लेकिन आपने यहाँ पे पढ़ लिया, की, सबसे हलका element hydrogen होता है तो अगर आपसे बनता है, तो आप click करेंगे, और नहीं बनता है, तो आप click नहीं करेंगे, तो एक चीज याद रखना, कि periodic table में, concept से ज़्यादा, concept से ज़्यादा मेरिवाई, important है एक दम static questions है, एक दम fix questions होते हैं, fix questions होते हैं, उन questions को अंदर तक देखना पड़ता है, याद करना पड़ता है, उसमें कोई logic नहीं लगता है, इस चीज को याद रखना, ठीक है और दूसरी बात, अगर आप selection के लिए तैयारी कर रहे हैं, selection के लिए अगर तैयारी कर रहे हैं, हना, तो फिर तो मेरे भाई, आपको जो भी याद करने को बोला जाएगा, कुछ भी करने को बोला जाएगा, बस आपको वो करना है, और आप करेंगे, ये मेरा, ये, ये, ये अपने आपसे commitment कर लेना मेरे भाई जितना पढ़ाया जारा बस उतना पढ़लो आपका 100% सलेक्शन होने बाला है बस अब इसके बाद में देखना इसके बाद में देखना कि high melting point elements कौन से होते हैं high melting point element मतलब जिन्हें आसानी से गलाया नहीं जा सकता मतलब melting point का मतलब होता है मतलब उनको बहुत जादा गरम किया जाता है तब यह पिगलते हैं तो किसको बोलते हैं तो kandestan को बलते हैं तो याद रखना kandestan को बोलते हैं और ग्यारमा कोस्टन लिक्टिकट के फॉर्म में मतलब पानी की तरह कौन सा द्रामद पाया जाता है कौन सा थोस पाया जाता है तो यादग्ना मरकरी पाया जाता है ये होता है, अब इसकी बाद मियाद रखना अब जो जो कोस्टन आध छोट गए हैं योडिक टेवल से कल कराए जाएंगे और एक चीज याद रखना देख सकते हैं मैं प्रेक्टिस सिट भी आपके लिए लाएंगे देख लीजिए अगर आप अच्छे कॉंसेप्ट देखेंगे तो तब ही कल आप इन कुश्चनों को कर पाएंगे ठीक है तो प्रेक्टिस सिट बहतरीन तरीके से कैसा लगए वीडियो ज़रूर बताएगा नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और सपोर्ट कीजिएगा मिरवाई प्लीज आपको बहतरीन तरीके से आपको सलेबस दिया जारा फ्री में और जल्द से जल्द फिजिक्स की कलास भी आने वाली है उसमें देखकर मतलेना जहिंद